हेलो दोस्तों, आपका YOGESH ACADEMY में स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम dj sanghvi college of engineering के बारे में देखने वाले हैं, जो कि Vile Parle में है। तो आपको इस वीडियो में इस कॉलेज से रिलेटेड कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, लाइक लास्ट ईयर का cutoff क्या था, placement के बारे में, FeeStructure के बारे में। तो गाइस प्लीज़ वीडियो को पूरा एंड तक देखना। तो हम पूरे मुंबई में टॉप फाइव रैंक के अंदर आने वाला कॉलेज है, तो one of the best college है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। कॉलेज का एस्टेब्लिशमेंट 1994 में हुआ था, तो लगभग आज से छब्बीस सत्ताईस साल पुराना कॉलेज है। अब इंस्टीट्यूट नेम की बात करें तो कॉलेज का पूरा नाम Shri Vile Parle Kelvin Mandal Dwarkadas J Sanghvi college of engineering Vile Parle Mumbai है। अब कॉलेज के लोकेशन की बात करें तो plot number U fifteen J V P D scheme Bhakti Vedanta Swami Marg Vile Parle west Mumbai four lakhs fifty six है। अब स्टेटस की बात करें तो कॉलेज अनएडेड ऑटोनॉमस कॉलेज है। और माइनॉरिटी स्टेटस की बात करें तो लिंग्विस्टिक माइनॉरिटी गुजराती है। तो अगर आप गुजराती माइनॉरिटी से बिलोंग करते हो तो ये कॉलेज आपके लिए one of the best college है। ये college approved by A I C T New Delhi से and recognise by government of Maharashtra से and affiliated by Mumbai university से। और महाराष्ट्र गवर्नमेंट से इस कॉलेज को ए ग्रेड भी मिला हुआ है। अगर आपको इस कॉलेज से रिलेटेड और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप इस कॉलेज की वेबसाइट पे भी जा सकते हो, जो कि यहाँ दी हुई है W W dot D J S C E dot A C dot in. अब नियरेस्ट एयरपोर्ट की बात करें तो कॉलेज से nearest airport C S M international airport है, जो कि 44 किलोमीटर की दूरी पे है। और नियरेस्ट रेलवे स्टेशन की बात करें तो Vile Parle रेलवे स्टेशन है, जो कि 2 किलोमीटर की दूरी पे है। अब नियरेस्ट बस स्टैंड की बात करें तो डॉक्टर कूपर हॉस्पिटल है, जो कि 2 किलोमीटर की दूरी पे है। अब कॉलेज के डी टी ए कोड की बात करें तो कॉलेज का D T A code 3199 है। अब कोर्सेज़ की बात करें तो कॉलेज हमें बी टेक और एम टेक की डिग्री प्रोवाइड करता है। बी टेक में हमें कंप्यूटर इंजीनियरिंग मिल जाता है, इसमें 180 की इंटेक कैपेसिटी है। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मिल जाता है, इसमें 120 की कैपेसिटी है। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन मिल जाता है, इसमें 120 की कैपेसिटी है। Computer science and engineering data science में मिल जाता है, इसमें 120 की कैपेसिटी है। मैकेनिकल इंजीनियरिंग मिल जाता है, इसमें 120 की कैपेसिटी है। Artificial intelligence and data science इसमें 60 की कैपेसिटी है। Computer science and engineering internet of things and cyber security including blockchain technology, तो इसमें आपको 60 सीटें मिल जाती हैं। अब और लास्ट में आपको artificial intelligence and machine learning मिल जाता है, इसमें 60 सीटें हैं। तो ये लास्ट की 3 ब्रांच इस साल नई ऐड होने वाली है इस कॉलेज में। तो टोटल हमें बीटेक में 840 सीटें मिल जाती हैं। अब एमटेक की बात करें तो एमटेक में हमें कंप्यूटर इंजीनियरिंग मिल जाता है, इसमें 18 सीटें हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन मिल जाता है, इसमें 9 सीटें हैं। मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम इंजीनियरिंग मिल जाता है, इसमें 18 सीटें हैं। तो टोटल एमटेक में हमें 45 सीटें मिल जाती हैं। तो अब हम इस कॉलेज का cutoff भी देख लेते हैं। तो हमें यहाँ पे M S C T 2020 का cutoff दिया हुआ है, 2020 का M S C T and J E E का हमें यहाँ पे cutoff दिया हुआ है। तो हम सभी ब्रांच का कैटेगरी वाइज cutoff देख लेते हैं। तो यहाँ पे अगर आपकी गुजराती माइनॉरिटी है तो आपको cutoff में थोड़ी छूट मिलती है। यहाँ पे एस सी एस टी वाले लोग के लिए छूट नहीं है। तो यहाँ पे ओपन में भी दो, दो रिजर्वेशन होता है, एक जेंट्स के लिए एक लेडीज़ के लिए। तो पहले हम जेंट्स का cutoff देखते हैं ओपन वाले लोग के लिए। तो कंप्यूटर के लिए 99.43 परसेंटाइल गया था, IT के लिए 98.97 परसेंटाइल गया था, ई एक्स टी सी के लिए ninety six point five six percentile गया था। इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए ninety six point two three percentile गया था। केमिकल के लिए ninety four point zero six percentile गया था। मैकेनिकल के लिए ninety four point five four percentile गया था। एंड डेटा साइंस के लिए ninety eight point nine seven percentile गया था। अब वही हम लेडीज़ ओपन की बात करें तो कंप्यूटर का cut off ninety nine point one four percentile गया था। I T का ninety nine point four one percentile गया था। ई एक्स टी सी का ninety five point seven nine percentile गया था। इलेक्ट्रॉनिक्स का ninety five point ninety four point zero seven percentile गया था। केमिकल का ninety four point four eight percentile गया था। मैकेनिकल का ninety two point eight four percentile गया था। एंड डेटा साइंस का ninety eight point five four percentile गया था। तो हम यहाँ पे गुजराती माइनॉरिटी का cutoff देख लेते हैं। तो अगर कंप्यूटर के लिए ninety eight point four zero गया था, I T के लिए ninety six point six five percentile गया था, ई एक्स टी सी के लिए ninety one point six one percentile गया था, इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए eighty eight point seven seven percentile गया था, केमिकल के लिए ten point four four percentile गया था, मैकेनिकल के लिए forty two point eight four percentile गया था एंड डेटा साइंस के लिए ninety six point six three percentile गया था। तो गाइस अगर आप गुजराती माइनॉरिटी से बिलोंग करते हो तो आपके लिए एकदम अच्छा ऑप्शन है कॉलेज। तो आपको दो तीन परसेंटाइल की इसमें छूट मिल जाती है सी एस आई टी के लिए। तो अब टी एफ डब्ल्यू एस का cutoff देख लेते हैं। तो कंप्यूटर के लिए ninety nine point four five percentile गया था, I T के लिए ninety nine point three three percentile गया था, ई एक्स टी सी के लिए ninety seven point nine eight percentile गया था, इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए ninety five point six four percentile गया था, केमिकल के लिए ninety seven point one seven percentile गया था, मैकेनिकल के लिए ninety seven point zero seven zero three percentile गया था एंड डेटा साइंस के लिए ninety nine point zero eight percentile गया था। अब जेई मेंस का भी cutoff देख लेते हैं। तो इस कॉलेज में हमें जेई मेंस के भी थ्रू एडमिशन मिलता है। जेई मेंस वाले लोग के लिए twenty percent seat, fifteen percent seat होती है। तो अब कंप्यूटर डिपार्टमेंट की बात करें तो जेई मेंस का cut off ninety eight point three three nine percentile गया था, I T के लिए ninety seven point five zero percentile गया था, ई एक्स टी सी के लिए ninety four point nine eight percentile गया था, इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए ninety four point seven two percentile गया था, केमिकल के लिए ninety two point seven two percentile गया था, मैकेनिकल डिपार्टमेंट के लिए ninety three point four seven percentile गया था एंड डेटा साइंस के लिए ninety six point six four percentile गया था। तो अगर आपको इस कॉलेज में एडमिशन चाहिए तो आपको लगभग नाइन्टी नाइन प्लस परसेंटाइल लाना पड़ेगा जब आपका इस कॉलेज में एडमिशन हो पाएगा। तो गाइस अब इस कॉलेज का FeeStructure भी देख लेते हैं। तो हमें यहाँ पे फर्स्ट ईयर बीटेक का फ़ीस दिया हुआ है। तो कॉलेज की जो ट्यूशन फ़ीस है one lakh sixty eight thousand six hundred ninety five rupees है। कॉलेज की जो डेवलपमेंट फ़ीस है twenty five thousand three hundred five rupees है। University and other fees five thousand eight hundred twenty six rupees है। तो टोटल आपकी fees one lakh ninety nine thousand eight hundred twenty six rupees है। अब कैटेगरी वाइज फ़ीस देख लेते हैं। तो ओपन के लिए fees one lakh ninety nine thousand eight hundred twenty six rupees है। एस सी एस टी की बात करें तो five hundred five thousand eight hundred twenty six rupees है। V J N T, S B C and T F W S के लिए thirty one thousand one hundred thirty one rupees है। अब E B C, O B C and S E B C की बात करें तो total fees one lakhs fifteen thousand four hundred seventy eight point five zero rupees है। अब जम्मू कश्मीर की बात करें तो उनके लिए twenty nine thousand eight hundred twenty six rupees है।
तो गाइस अब मेन आता है प्लेसमेंट एंड पैकेज। तो अकेडमिक ईयर के हिसाब से हम देख लेते हैं इस कॉलेज का मैक्सिमम पैकेज किया गया था। तो 2018-19 की बात करें तो कॉलेज का 22 लाख हाईएस्ट पैकेज गया था। 2019-20 की बात करें तो हाईएस्ट पैकेज 25.5 लाख गया था। 2020-21 की बात करें तो हाईएस्ट पैकेज 26 लाख गया था। तो अब हम अकेडमिक ईयर के हिसाब से देख लेते हैं हर डिपार्टमेंट में कितने बच्चों का प्लेसमेंट हुआ था। तो 2018-19 की बात करें तो कंप्यूटर में टोटल 95 बच्चों का प्लेसमेंट हुआ था, आईटी में 54 बच्चों का हुआ था, ईएक्सटीसी में 99 बच्चों का हुआ था, इलेक्ट्रॉनिक्स में 36 बच्चों का हुआ था, केमिकल में 12 बच्चों का हुआ था एंड मैकेनिकल में 45 बच्चों का प्लेसमेंट हुआ था। अब 2019-20 की बात करें तो कंप्यूटर डिपार्टमेंट में टोटल 79 बच्चों का प्लेसमेंट हुआ था, आईटी में 45 बच्चों का प्लेसमेंट हुआ था, ईएक्सटीसी में 91 बच्चों का प्लेसमेंट हुआ था, इलेक्ट्रॉनिक्स में 25 बच्चों का प्लेसमेंट हुआ था, केमिकल में 18 बच्चों का हुआ था एंड मैकेनिकल डिपार्टमेंट में 54 बच्चों का हुआ था। अब 2020-21 की बात करें तो कंप्यूटर डिपार्टमेंट में टोटल 91 बच्चों का प्लेसमेंट हुआ था, आईटी डिपार्टमेंट में 46 बच्चों का प्लेसमेंट हुआ था, ईएक्सटीसी में 110 बच्चों का प्लेसमेंट हुआ था, इलेक्ट्रॉनिक्स में 45 बच्चों का प्लेसमेंट हुआ था, केमिकल में 32 बच्चों का प्लेसमेंट हुआ था एंड मैकेनिकल में 79 बच्चों का प्लेसमेंट हुआ था। ओवरऑल देखें तो एकदम मस्त कॉलेज है। आप इस कॉलेज को अपनी कॉलेज की लिस्ट में भी ऐड कर सकते हो। अगर आप गुजराती माइनॉरिटी से बिलोंग करते हो तो आपके लिए एकदम मस्त ऑप्शन है ये कॉलेज। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्त लोगों के साथ शेयर करें। नेक्स्ट कौन से कॉलेज का रिव्यू चाहिए प्लीज़ कमेंट करके बताइए। Thanks for watching.